Hello students, I am Dr. Shiv Shanker Vyas, Assistant Professor, Government Law PG College Bikaner. हमने अपनी पिछली जो क्लास शुरुआत की थी, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन के साथ में इस बात की शुरुआत की थी कि आपके जो अब लॉ में नौ पेपर होंगे और मैं आपको ninth paper public interest lawyering, legal aid, paralegal services and moot court. सबसे पहले तो आप ये जो पेपर है उसका नाम आपको पूरा याद रहना चाहिए। वैसे तो सारे नौ के नौ पेपर आपको याद रहने चाहिए क्रमशः, लेकिन जब मैं विशेषतः इस पेपर की बात कर रहा हूँ, public interest lawyering, legal aid and paralegal services and moot court, क्योंकि आपका जो ये पेपर है वह थ्योरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल, एक यही पेपर ऐसा पेपर है नाइन्थ पेपर में जिसमें थ्योरी का पार्ट भी होगा और प्रैक्टिकल भी करवाया जाएगा। और प्रैक्टिकल के लिए आपको एक फाइल तैयार करनी होगी। तो जब प्रैक्टिकल का वाइवा होगा आपका, तो सबसे पहले शुरुआत इस बात की होती है कि आपके किस सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल है, बताइए, पूरा नाम बताइए प्रैक्टिकल का। तो मैं हर क्लास, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन मोड में हो, जब भी ये क्लास शुरू होएगी मैं दो चार बार पेपर का नाम पूर्ण रूप से आपके साथ में शेयर करूंगा, जिससे धीरे धीरे आपको इस पेपर के पूरे नाम याद करने की आदत पड़ जाए। अब जब हम अपने सिलेबस की शुरुआत कर रहे हैं तो जो सिलेबस का जो पहला यूनिट हमारी शुरुआत हो रही है, जब उसमें हम बात करेंगे तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन यानी कि meaning, nature, scope, object of PIL, इसके ऊपर हम अपना फोकस करेंगे कि ये सब चीज़ें क्या हैं और किस प्रकार से समझाई गई है। हालांकि आप लॉ के लिए नए स्टूडेंट्स हैं और कानून की जानकारी अब आपको धीरे धीरे होएगी, लेकिन हम जब इस पेपर की बात कर रहे हैं तो इस पेपर का नाम ऐसा नाम है जो LL.B. करने से पहले भी हमने आम जिंदगी में सुना है कि साहब पीआईएल दाखिल कर दी गई है, फलाने व्यक्ति के द्वारा इस मामले में क्या किया गया है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन क्या कर दिया गया है, फाइल कर दिया गया है। आजकल जो हमारा नया युग है और उसमें हम देख रहे हैं कि जितने भी चैनल्स हैं या ओटीटी चैनल्स बने हुए हैं, उनमें भी हम कई बार देख रहे हैं ऐसे फिल्में बन रही हैं जिसमें पीआईएल को लेकर बहुत चर्चा होती है। किसी न किसी ज्वलंत मुद्दे पर क्या किया जाता है, पीआईएल दाखिल कर दी जाती है, चाहे वो एनवायरनमेंट से संबंधित हो, लेबर वेलफेयर से रिलेटेड हो, अनेक ऐसे विषय हो सकते हैं जिनमें क्या किया जाता है, पीआईएल दाखिल कर दी जाती है और उस पर कोर्ट के द्वारा सुनवाई की जाती है। तो लोकहितवाद, पब्लिक की हम जब बात कर रहे हैं, ठीक है ना, कि ये क्या चीज़ें हैं, तो लोकहितवाद क्या है?
यूं देखा जाए तो बड़ा एक उलझा हुआ और जटिल सा प्रश्न है कि भाई पब्लिक लोकहितवाद क्या कहेंगे। और ये दो शब्द हम बार बार बात यही कर रहे हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, लोकहित है प्लस वाद, ये दो शब्द हो गए साहब, लोकहित है और वाद है। किसी लोकहित पब्लिक इंटरेस्ट के लिए क्या किया जा रहा है, सूट फाइल किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है कि एक जनसाधारण व्यक्ति के लिए ये संभव नहीं है कि वह हर विषय के लिए कोर्ट में जा सके, तब किसी और व्यक्ति के द्वारा क्या किया जाता है, इस प्रकार का वाद संस्थित किया जा सकता है। वो खुद भी जा सकता है और कोई और भी व्यक्ति के। जनहितवाद से तात्पर्य ऐसे वाद से है जिसमें जनसाधारण का हित निहित होता है। यानी कि अगर जब हम लोकहितवाद की बात करेंगे तो कैसा वाद हो गया, जिसमें आम जनता का, जनसाधारण का क्या है इंटरेस्ट उसमें निहित है। दूसरे शब्दों में जनहितवाद वह वाद है जिसमें साधारणतः बहुत से लोगों का, एक आध लोग का नहीं, एक बड़े वर्ग का, एक बहुत से लोगों का हित उसमें अंतर्निहित है और जिस पर सामाजिकता की छाप होती है। यानी कोई ऐसा सामाजिक मुद्दा, ये शुरुआत जब हम करेंगे, आगे चलेंगे तो हम पहले बात करेंगे कि सामाजिक अनियोजित दावा, ठीक है ना, उसके रूप में इसकी शुरुआत हुई। यानी कि उस वो जो मामला है जिस पर सामाजिकता की छाप होती है और जिन्हें सामान्य व्यक्तियों के द्वारा अपने साधन की विहीनता, समय का अभाव या अन्य मजबूरियों के कारण वे क्या करते हैं, व्यक्तिगत रूप से उनके द्वारा नहीं उठाया जा सकता। यानी कि लोकहितवाद क्या है? लोकहितवाद वह वाद है जिसमें साधारणतः बहुत से लोगों का या जनसाधारण का हित जुड़ा हुआ होता है, उस पर सामाजिकता की छाप होती है तथा जिन्हें सामान्य व्यक्तियों के द्वारा अपने साधन की विहीनता, यानी कि उनके पास में इतने साधन नहीं है या उनके पास संभाव नहीं है या उन्हें उन कानूनी बारीकियों की जानकारी नहीं है, उनकी अपनी पर्सनल जो मजबूरियां हैं जिनकी वजह से वे व्यक्तिगत तौर पर कोर्ट में नहीं जा सकते, तो उनकी ओर से क्या किया जाता है, किसी और व्यक्ति के द्वारा इन वादों को संस्थित किया जाता है। इस तरह से जन सामान्य के व्यापक हित से जुड़े हुए मामलों को ही लोकहितवाद कहा जा सकता है। जन सामान्य के व्यापक हित से जुड़े मामलों को लोकहितवाद कहा जा सकता है और इसमें आम आदमियों का हित जुड़ा हुआ होता है। अब थोड़ा सा हम इसके पीछे जाके देखें, यानी कि हम बात कर रहे हैं कि सब ये जो लोकहितवाद की बात कर रहे हैं, थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री, इनकी उद्भव किस प्रकार से हुआ कि ये जो जनहितकारी वाद या लोकहितवाद की हम बात कर रहे हैं, इसका अविकसित स्वरूप, यानी कि जिस रूप में अविकसित स्वरूप का मतलब जिस रूप में आज हमारे आज बहुत अच्छी तरीके से वेल डेवलप्ड सारी व्यवस्थाएं हो चुकी हैं, लेकिन पहले की हम बात करें तो अविकसित स्वरूप यानी कि इसका प्रादुर्भाव हम कहें, इसका जन्म या इसकी शुरुआत कहें तो रोमन विधि के एक्सियो पॉपुलरिस की प्रथा में प्राप्त होता है। जब हम इतिहास की बात कर रहे हैं कि रोमन विधि की जब हम बात करेंगे तो वहाँ पर एक्सियो पॉपुलरिस की प्रथा में प्राप्त होता है। क्या होता है एक्सियो पॉपुलरिस? जहाँ किसी व्यक्ति के लिए ये संभव था कि वह किसी लोक अपराध के लिए लोकहितवाद की शुरुआत कर सकता था। एक्सियो पॉपुलरिस प्रथा क्या है? जहाँ कोई व्यक्ति लोक अपराध के लिए लोकहितवाद की कार्रवाई की शुरुआत वहाँ पर कर सकता था। कहाँ पर? रोमन लॉ में। अथवा किसी सार्वजनिक संपत्ति या पवित्र संपत्ति की रक्षा हेतु वो वाद संस्थित कर सकता था। यानी कि लिमिटेड चीजें थी, लेकिन उसका बीज, यानी कि हम बात कर रहे हैं लोकहितवाद का जो बीज है वहां पर बो दिया गया एक्सियो पॉपुलरिस के जरिए, कि जहां किसी व्यक्ति के लिए क्या संभव था कि वो लोक अपराध है, सार्वजनिक संपत्ति है या कोई पवित्र संपत्ति है, उसकी रक्षा के लिए क्या कर सकता है, लोकहितवाद की कार्रवाई शुरू कर सकता है। आगे चलकर हम इसमें सुने जाने के अधिकार पर डिटेल चर्चा करेंगे, यानी कि लोकस स्टैंडाई। सामान्य नियम क्या है छात्रों कि जिस व्यक्ति को पीड़ा होती है या जिसके संवैधानिक या कानूनी अधिकारों का हनन होता है वही व्यक्ति न्यायालय में जा सकता है। ये पुरानी परंपरा थी, लेकिन आगे चलकर इस लोकस स्टैंडाई सुने जाने के अधिकार को शिथिल किया गया और ये कहा गया कि ऐसा व्यक्ति जिसके कानूनी अधिकार या संवैधानिक अधिकारों का हनन हुआ है और वह व्यक्ति स्वयं न्यायालय में जाने में असक्षम है, तो उसकी ओर से कोई अन्य व्यक्ति, संस्था, वर्ग, एनजीओ क्या कर सकता है, न्यायालय में जा सकता है। उसका खुद का इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन वो किसी और की ओर से। तो लोकस एक्सियो पॉपुलरिस की जो हम बात कर रहे हैं, वहां पर क्या चीज़ निकल के आ रही है कि रोमन विधि में क्या था कि लोक अपराध है, सार्वजनिक संपत्ति है, पवित्र संपत्ति है, जिसके लिए कोई भी व्यक्ति क्या कर सकता था, कार्रवाई की शुरुआत कर सकता था। यानी कि उसके किसी अधिकार का हनन नहीं हुआ है, लेकिन वह उस लोक संपत्ति को बचाने के लिए, उस पवित्र संपत्ति को बचाने के लिए, या ऐसा अपराध हुआ है जो पब्लिक क्राइम है, लोक अपराध है, उसके संदर्भ में क्या कर रहा था, कार्रवाई की शुरुआत कर सकता था। यानी कि उसका खुद की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उस पवित्र संपत्ति की रक्षा के लिए वह क्या कर रहा है, कार्रवाई की शुरुआत कर रहा है। तो इस प्रकार वर्तमान जनहितकारीवाद या लोकहितवाद की ऐतिहासिकता रोमन विधि की एक्सियो पॉपुलरिस अर्थात लोकहित से संबंधित वाद की प्रथा में सन्निहित हमें मिलती है। वहां से हम देख सकते हैं कि इसकी शुरुआत हुई थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो धीरे धीरे हम अपनी क्लास शुरू है तो कुल मिलाकर जो लोकहितवाद है वह जनसाधारण से जुड़ा हुआ वाद हो गया, जिसमें जनता का हित होता है और आम आदमी अपनी किन्हीं मजबूरियों वश कोर्ट में नहीं आ सकता, तो उसकी ओर से इस बात को संस्थित किया जाता है। ये हमने इसकी आज शुरुआत की है, इससे आगे हम आगे चलेंगे। Thank you.